कुछ मीठा खाने का मन है तो बनाएं बढ़िया मज़ेदार फिरनी, जिसको आज हम बनाएंगे बादाम फ्लेवर के साथ, और साथ ही डिस्कस करेंगे सारे टिप्स एंड ट्रिक्स और सारे सीक्रेट्स जिससे कि हमारी फिरनी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। सो वेलकम है आपका Samad's Kitchen में। चले बनाना शुरू करते हैं badami phirni. तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है एक टेबलस्पून चावल, जिनको धोकर साफ़ कर लिया है, और अब इनको हम थोड़ा दरदरा पीस लेंगे पानी के साथ। तो अब ये मैंने चावलों को थोड़ा सा मोटा पीसा है, बहुत बारीक नहीं करना हमको। और यहाँ पे चावल तैयार है। अब मैंने एक बड़े पतीले में दो लीटर दूध को, जो कि फुल क्रीम दूध है, उसको उबलने के लिए रख दिया है। बड़ा इसलिए रखा है थोड़ा ताकि चलाने में आसानी रहे, दूध उबले उबलने का डर ना रहे, और इसको हम तेज़ आंच पे उबाल लेंगे। तो अगर आपके पास फुल फैट क्रीम मिल्क नहीं है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपके जो सभी मिल्क यूज़ करते हैं वो आप डाल सकते हैं, और बीच-बीच में दूध को चलाते रहेंगे। तो दूध में उबाल आ जाने के बाद अब हमने जो ये चावल पीसे थे इनको इसमें डाल देंगे। और अब चावल के साथ हम काफ़ी देर तक पकाएंगे, यानी कि दूध गाढ़ा हो जाए और चावल भी गल जाए। तो यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात ये है, या कह लीजिए नेक्स्ट ट्रिक ये है कि यहाँ पे हमें चावलों में गुलठियाँ नहीं पड़ने देना है। तो एक बार अगर चावलों की गुलठियाँ पड़ गई तो फिर आप उसको कितना मर्ज़ी कर लें, घोट लें, कुछ कर लें, वो बराबर नहीं आएगा, इवन नहीं होगा और आपकी kheer अच्छी नहीं बनेगी। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ छोटी इलायची का पाउडर। तो ये दस बारह इलायची थी जिनको कि पीस लिया है छिलका निकाल के, और इससे बहुत ही अच्छा सा आपकी खुशबू और फ्लेवर होगा। और यहाँ पे है ये बादाम का पाउडर जिसको मैंने छिलके के साथ पीस लिया है, और ये है चिरौंजी। तो बादाम के ये पाउडर डालने से बादाम का बहुत अच्छा फ्लेवर डेवलप होता है, और यकीन मानिए ये जो फिरनी है उसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग आएगा। आप इसको एक बार बना के ज़रूर देखें और बस इसके साथ भी चलाते रहें। और अब हम आँच को थोड़ा सा मीडियम लो रखेंगे, क्योंकि हमें इसको धीमी आंच पे ही पकाना है, बहुत हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है। ऐसे बहुत जल्दी पक तो जाएगी पर उसमें जो सौंधा टेस्ट होता है वो डेवलप नहीं होगा। तो इसको चलाते रहेंगे, चलाना भी ज़रूरी है। तो अब ये देखिए आप कलर चेंज हो गया है दूध का पक पक कर, और काफ़ी देर से ये पक रहा है। और साइड से भी इसको साफ़ करते रहें ताकि वो जमे ना साइड के किनारों पे। तो इस तरह से काफ़ी देर पकाने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी। आ, तो यानी कि शुगर। शुगर डालने के बाद जो अगली ट्रिक है वो हमें ध्यान रखना है कि शक्कर डालने के बाद आपको बिल्कुल भी चलाना नहीं छोड़ना है। अगर इस स्टेज पे आपने चलाना छोड़ दिया तो ये kheer नीचे जो शक्कर है वो नीचे जम जाएगी तली पे, और उसके जलने की स्मेल आ जाएगी kheer में, और पूरी फिरनी को स्पॉइल कर देगी। तो ये जो इसलिए मतलब एक अच्छी फिरनी बनाने के लिए आपको मतलब शक्कर के बाद तो स्पेशली चलाते रहना है। और आँच को हम अब स्टेज पे धीमा रखेंगे। अब लास्ट में आपको पता कैसे चलेगा कि हमारी फिरनी रेडी हो गई है? तो एक परफेक्ट फिरनी बनाने का जो लास्ट सीक्रेट है वो ये है कि आपको एक कटोरी लेना है, उसमें कुछ ड्रॉप्स डालना है और इसको थोड़ा ठंडा कर लेना है। ठंडा होने के बाद जब आप कटोरी को पलटेंगे तो देखेंगे कि phirni बिल्कुल भी हिल नहीं रही अपनी जगह से, बिल्कुल भी ये शेक नहीं होगी और उस जगह पे जमी रहेगी। इसका मतलब phirni बिल्कुल परफेक्ट तैयार हुई है। अब आप इनको कटोरियों में सर्व कर लें और बादाम से गार्निश कर दें अगर चाहें तो, और ठंडा करके खाएं। ठंडा करके इसको आप जब खाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग लगेगा, स्पेशली कि गर्मियों में। चाहे तो गर्म भी खा सकते हैं, आपकी मर्ज़ी। आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आप भी ज़रूर बनाएंगे ये badami phirni. Thanks for watching Samad's Kitchen. Take care, stay safe.